पार्ट थ्री में हम देख चुके हैं वीवे सीचोंग को शॉक दे रही थी और उन दोनों को इतने क्लोज पेंगियन देख लेता है। आगे हम देखेंगे। I suggest आप पार्ट फोर से पहले पार्ट थ्री भी देख लीजिए, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक और शेयर करना और हाँ, comment कर ज़रूर बताना। और ऐसी ही नई नई लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। पार्ट फोर में हम देखते हैं वीवे उससे दूर हो रही थी। सीचोंग कहता है आज तुम्हारा शौक बहुत स्ट्रांग था, पर पेंगियन को देख वीवे वहां से चली जाती है। और फिर पेंगियन उसे बताता है कि मुझे तुम्हारे शौक के बारे में हाई स्कूल से ही मालूम है, क्या सीचोंग को ये बात पता है? वो कहती है हाँ, पर वो किसी को नहीं बताएगा। वो कहता है वो तुम्हें लाइक करता है इसलिए। वीवे कहती है नहीं नहीं, ये सब लव इल्यूजन की वजह से हो रहा है, चौबीस घंटों के बाद असर खत्म हो जाएगा, और चली जाती है। सीचोंग को भी पता चल गया था कि पेंगियन को भी वीवे के शौक के बारे में ऑलरेडी पता है, तो वो कहता है ट्रस्ट मी, मैं किसी को भी इस बारे में नहीं बताऊंगा और तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। अगर किसी ने तुम्हें बुली किया तो मैं उससे बदला भी ले लूंगा। वो अपने शोल्डर पे से उसका हाथ हटाने लगी थी तो वो उसे झटके से अपनी तरफ करता है, पर दोनों क्लोज होने पे बहुत नर्वस थे और जल्दी से एक दूसरे से दूर होते हैं। रात में सीचोंग अकाउंट चेक कर रहा था और मॉम की हेल्प मांगता है, पर मॉम समझ जाती हैं कि वो वीवे के लिए ये सब कर रहा है, क्योंकि सीचोंग तो ऐसे कभी भी किसी की हेल्प नहीं करता। नेक्स्ट डे सीचोंग की बैड परफॉर्मेंस देख कोच कहती है तुम कल रात ऐसा क्या काम कर रहे थे, ये डार्क सर्कल हो रहे हैं जिससे तुम्हारी एनर्जी भी खत्म हो गई। सीचोंग अपने फ्रेंड्स को बताता है कि वो कल रात काउंसलर को हटवाने के लिए उसके अकाउंट्स चेक कर रहा था, पर डिंग कहता है तूने ये काउंसलर को हटवाने के लिए किया या वीवे के लिए, तो वो उसे डांट कर चला जाता है। इधर वीवे और बायहाई मसाज क्लब फॉर्म पे स्टूडेंट काउंसलर के साइन नहीं करवा पाए थे, इसलिए टीचर उनका फॉर्म सबमिट नहीं करती। तो वीवे फिर से काउंसलर के पास आती है, पर वो उसे इग्नोर कर चला जाता है, जो डेक्सी देख लेती है और फिर जानबूझकर काउंसलर पर ड्रिंक करा देती है ताकि वीवे के लिए बदला ले सके। पर डिंगी देख लेता है और उससे इम्प्रेस हो जाता है। फिर वो वीवे को मैसेज कर बताता है कि डेक्सी ने आज वीवे के लिए बदला लिया और डेक्सी वीवे से दूर होकर सैड भी है। तो वीवे डेक्सी के लिए स्ट्रॉबेरी केक ऑर्डर कर देती है जो डेक्सी का फेवरेट है, पर तभी सीचोंग का कॉल आते ही वो चली जाती है। वो उसे मिल्क टी पीने को देता है और उसे देखे जा रहा था। वो कहती है अच्छा तुम्हारा भी पीने का मन कर रहा है, बट अफसोस मिल्क टी पीकर तुम ट्रेनिंग नहीं कर सकते। तो वो उसी की स्ट्रॉ से मिल्क टी पी लेता है। वीवी उस पर चिल्ला पड़ती है और कहती है अगली बार अपने लिए दूसरी मिल्क टी लेकर आना, मेरी मत पीना। और डुरेन कैंडी खाने लगी थी, जिसे देख सीचोंग मुंह बना रहा था। तो वो उसे चिढ़ाती है और कहती है मैं बहुत बिजी हूँ तो मुझे डिस्टर्ब मत करना। वो कहता है क्यों, हम फ्रेंड्स नहीं है क्या? वो कहती है, हम फ्रेंड्स कैसे हुए, तुम्हारा और मेरा टेस्ट तो बिल्कुल डिफरेंट है। तो वो उसकी कैंडी लेकर खुद खा लेता है और कहता है, अब हम फ्रेंड्स हुए ना, और भाग जाता है। पर वो खुश हो रही थी। डेक्सी अपना ऑर्डर किया केक लेने आई थी, पर उसे ऑर्डर करने वाले का नाम नहीं पता था और वहाँ डिंग को बैठा देख उसे लगता है कि डिंग ने उसके लिए केक ऑर्डर किया है और कहती है, मुझे पता है मुझ जैसी ब्यूटीफुल लड़की तुम्हारी ड्रीम गर्ल होगी, पर खुद को थोड़ा कंट्रोल में रखो, समझे? वो कहता है, तुम केक के बहाने मुझ पर लाइन मार रही हो, मैं तुम्हारी बातों में नहीं आने वाला। तभी युंगशु आकर बताती है कि वीवे ने डेक्सी के लिए वो केक ऑर्डर किया था, तो वो एम्बेरस होकर भाग जाती है। डिंग कहता है, ब्यूटीफुल लड़की केक तो लेती जाओ। फ्री स्ट्रॉबेरी केक पाकर डिंग ने तो अपने पैसे बचा लिए, पर दोस्तों अगर आप भी अपने पैसे बचाना चाहते हो या बी टी एस के फैन हो और बी टी एस मर्च बाय करने का बहुत मन है, तो मैं आपको एक बहुत ही ईजी तरीका बताने वाली हूँ। वैसे भी प्यार का मौसम है और वैलेंटाइंस डे भी आ रहा है, मतलब गिफ्ट्स और प्रेजेंट्स खरीदने का बेस्ट मौका। और इस पर Myntra से लेके Ajio पर ज़बरदस्त सेल रहेंगी, जिस पे आप अपने लिए और अपने स्पेशल समवन के लिए भारी शॉपिंग कर सकते हो। लेकिन अगर इसी शॉपिंग पर फ्री पैसा कमाना है तो एक काम की चीज़ बताती हूँ। अब Amazon, Ajio या Myntra के डिस्काउंट्स के ऊपर और भी ज़्यादा पैसे बचाने और EXXTRAA CASHBACK कमानी है तो तो सीधे जाना CashKaro पर, जो कि इंडिया की लार्जेस्ट कैशबैक साइट है, जिस पे Amazon, Ajio, Myntra से लेके बिग बाजार तक सब मिलेंगी और एग्जिस्टिंग डिस्काउंट के ऊपर up to thirty percent extra cashback अलग से। कैशबैक माने हर शॉपिंग पे फ्री पैसा। यहाँ कैशबैक दोनों कैश ऑन डिलीवरी और ऑनलाइन पेमेंट पे मिलेगा। और सबसे मज़ेदार बात ये, कैशबैक का पैसा आप सीधे बैंक में जमा कर सकते हो और वहाँ से निकलवा भी सकते हो। और तो और ये ऐप रतन टाटा फंडेड है। ये ऐप यूज़ करना बहुत ही सिंपल है, सिर्फ टू स्टेप्स। और ध्यान से सुनना, आगे गिवे भी है जिसमें रुपीज़ फाइव हंड्रेड का वाउचर जीत सकते हो। फर्स्ट स्टेप, डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ऐप डाउनलोड करो और रुपीज़ ट्वेंटी फाइव का बोनस तुरंत मिल जाएगा। या फिर अलग से प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से करोगे तो मेरा code lovely two five use कर लेना, तो भी रुपीज़ ट्वेंटी फाइव का बोनस मिल जाएगा। सेकंड स्टेप, अब होम पेज कोई भी मनपसंद की वेबसाइट जैसे Amazon सर्च करो और ऑरेंज बटन पे क्लिक करो। जैसे चाहे शॉपिंग करो और अपना कमाया हुआ कैशबैक माई अर्निंग में चेक कर सकते हो, जो कि तुम अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करवा सकते हो। बस इतना सिंपल है ये। तो जाओ जल्दी जाओ और ऐप ट्राई करो। कम से कम महीने के पेट्रोल का खर्चा या ट्रिप का खर्चा तो निकलेगा। इधर वीवे स्टूडेंट काउंसलर के कहने पे पोछा लगा रही थी, पर वो फ्लोर फिर से गंदा कर देता है, तो वीवे उसे पॉइंट आउट करती है, पर काउंसलर उल्टा उसे सुनाने लगा था। तभी पेंगियन आता है तो वो कहता है, वीवे, तुमने कितने लड़कों को पटा रखा है? फैंगियन उसे वार्न करता है कि वो कभी भी वीवे को बुली ना करे और वीवे को उसका फेवरेट लॉलीपॉप देता है। सीचोंग टीचर को स्टूडेंट काउंसलर का अकाउंट दिखाकर बताता है कि वो सब स्टूडेंट्स को बुली करता है, तो टीचर को काउंसलर पे गुस्सा आ जाता है। लाइब्रेरी में पढ़ते पढ़ते वीवे सो रही थी तो पेंगियन उसका फ़ोन उठा लेता है। वीवे के फ़ोन पे पेंगियन की आवाज़ सुन सीचोंग गुस्से में था। पेंगियन वीवे के मना करने के बाद भी उसे वो ग्लव्स दे देता है जो उसने हाई स्कूल से उसके लिए संभाल रखे थे। पर ये देख जेलस सीचोंग वीवे को अपने साथ चलने को कहता है, तो वीवे उसके साथ भाग जाती है। सीचोंग उसे काउंसलर वाली बात बताने वाला था, पर वीवे को वो ग्लव्स देखते देख उससे वो ग्लव्स छीन लेता है। वो उसे वापस मांगती है पर वो नहीं देता। तो वो कहती है, पेंगियन तुम्हारी तरह छोटे बच्चों की तरह एक्ट नहीं करता। तो वो गुस्से से ग्लव्स पूल में फेंक देता है। तो वो कहती है, तुम कभी भी मैच्योर नहीं बन सकते क्या? और चली जाती है। सीचोंग गुस्से में था और पूल में कूदकर वो ग्लव्स ढूंढता है और लास्ट में वो ग्लव्स उसे मिल जाते हैं। पर वो बहुत ज़्यादा गुस्से में था और कहता है, मैं ये सब कर क्या रहा हूँ। स्कूल में नोटिस लगा होता है कि स्कूल काउंसलर को उसकी पोजीशन से हटा दिया गया है और वीवे के मसाज क्लब वाले फॉर्म पे टीचर ने साइन भी कर दिए थे। तो वीवे पेंगियन को thank you का मैसेज कर देती है, जबकि उसके मैसेज का वेट तो सीचोंग कर रहा था। इनफैक्ट वो अपनी मॉम के साथ घुटने का चेकअप करवाने आया था। तभी उन्हें पता चलता है कि जुनजुन डॉक्टर की बेटी है और वो बचपन में सीचोंग की फ्रेंड भी थी, पर सीचोंग को बचपन का सही से कुछ याद नहीं था। स्कूल जाते टाइम जुनजुन उसे गिफ्ट देती है और हमें पता चलता है कि जुनजुन सीचोंग को लाइक करती है। सीचोंग वीवे को उसके ग्लव्स वापस कर देता है, पर वीवे को लगता है कि पेंगियन ने स्टूडेंट काउंसलर को हटवाया, जिसकी वजह से उनका क्लब भी खुल सकेगा। ये सुन सीचोंग गुस्सा हो चला जाता है। फिर वीवे और बायहाई अपने क्लब का बैनर बांट रहे थे, पर सिवाय डैक्सी और पेंगियन के कोई भी उनका बैनर नहीं ले रहा था। पर जब सीचोंग उसकी बैनर बांटने में हेल्प करता है तो लोग लाइन बनाकर उनसे बैनर ले रहे थे। That's the power of famous boy. तो वो सब खुश होते हैं। बायहाई कहता है, पेंगियन ने काउंसलर को एक्सपोज करके अच्छा किया। सीचोंग कहता है, क्या कहा, किसने एक्सपोज किया? वीवे कहती है, पेंगियन ने। हाँ हाँ, तुमने भी हमारी बहुत हेल्प की है, हीरो नंबर सेकंड। पर सीचोंग गुस्सा हो चला जाता है। लास्ट स्ट्रॉबेरी केक टैक्सी से पहले डिंग ने बाय कर लिया था, तो वो उससे झगड़ पड़ती है और फिर खुद उसका केक खा लेती है, पर वो स्माइल कर रहा था। वीवे सीचोंग से गुस्सा होने का रीज़न पूछती है तो वो उसे बताने वाला था, पर देखता है कि पीरियड्स की वजह से वीवे की तबीयत खराब है, तो वो उसे अपने शोल्डर पर टांग कर डॉम के अंदर लेकर आता है। वीवे उसी की चेस्ट पे सिर रख लेती है, तो वो उसे अच्छे से पकड़ लेता है।
वीवे के उठते ही वहाँ डेक्सी आ जाती है और वीवे की तबीयत खराब देख उसे रूम में ले जाती है। जब वो देखती है कि डेक्सी रूम में वापस आ गई तो वो खुश होती है, तो डेक्सी उसे ब्राउन टी देती है। रात में सीचोंग वीवे के बारे में सोचकर बहुत खुश हो रहा था, पर फिर कहता है, नो वे, मुझे उसका शौक भी नहीं लगा। Next day Vive club opening party के लिए डेकोरेशन कर रही थी, बट उसकी हाइट छोटी थी तो वो उसे प्यार से उठाकर नीचे रख देता है और खुद वो डेकोरेशन करने लगता है। वो उसका thank you करती है तो वो कहता है, छोटी है तो मान लो, शो ऑफ क्यों कर रही हो? वो कहती है, छोटी किसे बोला? डेक्सी ज़बरदस्ती डिंग से सामान उठवा रही थी। मसाज क्लब की ओपनिंग पार्टी स्टार्ट होती है और सबसे पहले डिंग की ही मसाज की जाती है। पेंगियन वीवे को सामान देने आया था तो वो उसका thank you कर रही थी, पर सीचोंग जेलस हो रहा था और उसे ज़बरदस्ती पकड़कर बाहर लेकर आता है और पूछता है, तुम्हारे और पेंगियन के बीच क्या चल रहा है? वो कहती है, क्या मतलब तुम्हारा? वही दो बॉयज़ उन दोनों को गलत समझकर भाग जाते हैं और फिर वीवे भी भाग जाती है। सीचोंग सोचता है, ये पक्का पेंगियन को लाइक करती होगी। झुनझुन से बॉटल नहीं खुल रही थी तो जिया उसकी हेल्प करने लगता है और उससे हेलो करने वाला था, पर वो बिना हेलो करे ही चली जाती है। हमें पता चलता है कि युक्शिन की स्टेप मॉम बहुत बुरी है और उसके डैड भी उसकी बिल्कुल केयर नहीं करते और इसी वजह से वो हमेशा सैड और गुस्से में रहती है। पार्टी ख़त्म होते ही सब चले जाते हैं, पर वीवे अभी भी डेकोरेशन हटा रही थी। सीचोंग जैसी उसे बुलाता है वो फिसल कर उसके ऊपर गिर जाती है। वीवे को बचाते टाइम उसका घुटना ठुक जाता है तो वो उसे खड़ा करती है, पर वॉचमैन सिर पे हेडफोन लगाए उन दोनों का गेट लॉक कर जाता है। वीवे गेट खोलने की आवाज़ भी लगाती है, पर वॉचमैन को नहीं सुनाई देता और वो दोनों एक ही रूम में लॉक हो गए थे। इधर डेक्सी डिंग के साथ थी और देखती है कि वीवे का फ़ोन उसके पास है। वो डेक्सी को कॉल करने लगी थी, पर फिर उसे याद आता है कि उसका फ़ोन तो डेक्सी के पास है। सीचोंग का फ़ोन उसके पास था, पर वो झूठ बोल देता है कि उसका फ़ोन डिंग के पास है ताकि वीवे के साथ टाइम स्पेंड कर सके। घर के राशन से लेके फैशन पे पैसे बचाने के लिए CashKaro पे शॉपिंग करना मत भूलना। ऐप डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करते ही रुपीज़ ट्वेंटी फाइव का बोनस मिल जाएगा, नहीं तो मेरा code lovely two five use कर लेना अगर प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से ऐप डाउनलोड करते हो तो। और इसी के साथ पार्ट फोर का एंड हो जाता है। बस थोड़ा सा इंतज़ार करना, फिर मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में।